मश्कार जहरोखा चैनल में आपका स्वागत है और इस बार हम सुमित्रा नंदन पंथ जी का जीवन पंचे करेंगे चलिए शुरू करते हैं पंथ जी का जीवन पंचे पंदी जी का जन सन 1900 में हुआ था और उनकी मृत्यू 1977 में हुए उनका जन उत्राखंड के अन्मोडा नामक इस्थान पर हुआ था और वैं बच्पन से ही कंदा लिखने के प्रतियं अकरश्ट हो गए थे इसकूल के दिनों में ही उनकी कंदाओं के लिए पुरुसकार मिलने लगे थे और कंदाएं प्रकाशित भी होने लगे थे बाद में उन्होंने निरंतर तग्दा रचने का पहरी किया और छायावाद तथा प्रग्यतिवाद के प्रमुख कवियों में अपना इस्थान बनाया प्रचनाएं पंति जी ने प्रमखुरूप से कविताओं की रचना ही की है और उनके काविश संग्रहों के नाम इस प्रकार हैं मेर्णा पल्लो योगवाणी ग्राम्या स्वन्ड किरण चिदंबरा और लोकाईतर आदि अब हम उनका कलापक्ष जानेंगे पंति जी ने आरम में जो कविताओं लिखी उनमें प्रमुख रोप से प्रकृती के प्रती गहरा प्रेग और रहस्यमई भावना के दर्शन होते हैं बाद में उनकी कविताओं में प्रगतिवादी चेत्रा दिखाई देती हैं और इस तरह वे छायाबाद के सपनीले संसार से निकल कर प्रगतिवाद की यथार्थवादी भूमी को अपनाते हैं उनकी कविता में भाषा की कुमल कांत पदावली और अलंकारों की छटा का विखेश महत्वा है और आप जानते हैं भावपक्ष पन्ती जी की कविताओं में प्रकृती की सुन्दर्ता का मनोरम चित्रण हमें मिलता है इसके लावा उन्होंने आध्यात्मिक रहस्यवाद और जानने समझने की चेश्टा दिखाई देती है और विचारों को उन्होंने अपनी कविता का विश्यवना है रूस में समाजवाधी करांती होने के बाद पूरे संसार में प्रगतिवादी चेतना का प्रवेश हुआ और हिंदी साहित पर भी उसका बहुत प्रभाव पड़ा और पंध जी तथा निलाला जी जैसे कवियोंने अपने को प्रगतिवादी चेतना से जोडा भाशा शैली, पंदी जी की भाशा हिंदी की तच्सम शब्दावली से बनी है, उन्होंने प्रकृति के बिम्बो को कोमल शब्दों के द्वारा निर्मित किया है, उन्होंने मुक्तत तथा प्रबंद दोनों ही कावशैलियों को अपनाया और साहिप की सेवत, सम्मान और पुरुसकार, पंती जी आकाश्वणी के परामर्ष दाता बनाये गए, उन्होंने लोकायतन नामक एक सांस्कृतिक संस्था के स्थापना की, उन्हें भारत सरकार ने पग्द भूशन के उपाधी से अलंपृत किया, और हिंदी का पहला ग्यान पीट पुरुसकार भी पंती जी को ही दिया गया था, पंती जी ने कविता और बूढ़ा चांद कविता संघ्रें पर, उन्ने इस सो साथ में साहित अकाद्मी का पुरुसकार अरजित किया था, और उन्हें ग्यान पीट पुरुसकार मिला, इसके अलावा भी उन्हें बहुत से संभान और पुरस्तारों से नवा जा गया तो यह था सुमित्रा निदन पंद जी का जीवत बच्छा है कि आशे शेयर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आपका बहुत-बहुत भेंदेबाद